हेलो दोस्तों, FLATWISELY में आप सभी का स्वागत है। तो पॉलिटिक्स का आज हम नेक्स्ट टॉपिक कर रहे हैं जो कि है COMPTROLLER AND AUDITOR GENERAL OF INDIA। इसके शॉर्ट फॉर्म हम CAG भी कहते हैं। तो आज हम प्रॉपर CAG के बारे में पढ़ेंगे। सो, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, लाइक कर दो, कमेंट्स करना, कोई भी दिक्कत आए तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस करो जल्द से जल्द अपडेट्स के लिए, एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। तो चलो हम देखते हैं COMPTROLLER AND AUDITOR GENERAL OF INDIA के बारे में, जिसे हम CAG भी कहते हैं। तो जो CAG है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको एस्टेब्लिश किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अंडर आर्टिकल 148 के तहत। मतलब आर्टिकल 148 से लेके 151 तक CAG के बारे में ही लिखा हुआ है। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को जब बना दिया गया था CAG को, तो वो कौन से आर्टिकल के अंडर था? वो था आर्टिकल 148 के अंडर। ठीक है, जो CAG होता है यानी कि जो COMPTROLLER AUDITOR GENERAL OF INDIA होता है, वो उसको अपॉइंट कौन करता है? उसको अपॉइंट प्रेसिडेंट करते हैं इंडिया के। ठीक है, तो लास्ट टाइम हमने जो वीडियो देखी थी उसमें हमने देखा था अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, तो उनको भी प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। एंड ये जो CAG है यानी कि COMPTROLLER AUDITOR GENERAL OF INDIA, इसको भी प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। CAG को हम कहते हैं financial controller of central as well as state government, यानी कि जो CAG है इसको financial controller of central as well as state government भी कहा जाता है। जो टेन्योर है कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल का, ये छः साल से 65 इयर्स तक के बीच होता है, जो भी पहले आ जाए। मतलब मान लो इसमें जनरली जो बड़ी एज के लोग होते हैं उन्हीं की वही लगते हैं, ठीक है, मतलब वही बनते हैं कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल। तो मिनिमम तो सिक्स इयर्स है कि मान लो अगर पर्सन की एज होने वाली है तो छः साल तक तो काम करेगा ही करेगा। लेकिन अगर उसकी एज मान लो सिक्सटी फाइव होने के लिए भी, सिक्सटी फाइव एज भी उसकी सिक्स इयर्स के बाद होगी, तो वो आगे कंटिन्यू कर सकता है, लेकिन मिनिमम उसे छः साल तो काम करना ही पड़ेगा। और अगर पैंसठ साल की उम्र तक उसे फिर मतलब देखना पड़ेगा, जो भी पहले आ जाएगा। अगर वो पैंसठ साल का जल्दी हो गया छः साल से पहले तो उसको मतलब फिर वो रिटायर हो जाएगा, ठीक है। या फिर अगर वो सिक्सटी फाइव ईयर्स का नहीं भी होता है तो भी उसको मिनिमम वर्क छः साल तो करना ही पड़ेगा। और ये जब वो CAG एक बार जो पर्सन बन चुका है, वो बाद में कोई भी गवर्नमेंट पोस्ट उसको अपॉइंट नहीं की जाएगी, वो कोई भी गवर्नमेंट जॉब नहीं कर सकता। तो इसका मतलब ये है कि मान लो किसी पर्सन ने छः साल तक काम करके इसको छोड़ दिया या फिर वो रिटायर हो गया मिनिमम छः साल का काम करके, और अभी उसकी रिटायर एज भी नहीं आई है, तो भी तो भी वो अपना गवर्नमेंट कोई भी गवर्नमेंट का काम नहीं कर सकता, मतलब कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं बनेगा। वो जो CAG होगा वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं बन सकता। हाँ, लेकिन वो अपना बिजनेस चालू कर सकता है, वो वोट कर सकता है अपने, जैसे हम सभी को वोटिंग राइट्स मिले अपना मेंबर चूज करने के लिए, तो वो सब वो कर सकता है, लेकिन वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं बनेगा, वो गवर्नमेंट के अंडर कुछ काम नहीं करेगा एक बार जो CAG बन गया है वो। और जो CAG होता है वो पार्लियामेंट प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट जरूर कर सकता है, लेकिन वो पार्लियामेंट में जो मेंबर सिलेक्शन होगा उसमें उसका कोई वोटिंग राइट नहीं है। यानी कि जब लोकसभा के मेंबर और राज्यसभा के मेंबर चूज किए जाते हैं तो वहां पे जो ये CAG है यानी कि COMPTROLLER AUDITOR GENERAL OF INDIA है, ये वहां पे पार्टिसिपेट कर सकता है, वहां पे ये बैठ सकता है, ठीक है, लेकिन ये कभी भी वोट नहीं देगा। ये ऐसा नहीं करेगा कि मैं इसकी साइड हूँ या उसकी साइड, ये कभी भी वहां पे वोट नहीं कर सकता। इसको इम्पार्शियल रहना होता है क्योंकि, ठीक है, सॉरी पार्शियल रहना नहीं, इम्पार्शियल रहना होता है, अनबायस्ड रहना होता है, तो that's why इसको हमने वोटिंग राइट्स नहीं दिए हैं CAG को। और जब CAG पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स में बैठता है तो इसकी वैल्यू उतनी ही होती है जितने की एक सुप्रीम कोर्ट के जज की वैल्यू होती है, यानी कि इसको उतना ही स्टेटस दिया जाता है CAG को जितना कि स्टेटस आप एक सुप्रीम कोर्ट के जज को देते हो, ठीक है। जो CAG है वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है इंडिया के प्रेसिडेंट को, और फिर प्रेसिडेंट उसी रिपोर्ट को पार्लियामेंट में सबमिट करता है। अब बात करते हैं ये रिपोर्ट कौन सी है। ये रिपोर्ट वो होती है कि आपने देखा होगा कि हमेशा एक बजट डिसाइड होता है अप्रैल के आसपास, जनवरी से अप्रैल के बीच में ये बजट पूरा तैयार कर दिया जाता है और हमें बता दिया जाता है कि ये ये बजट रहेगा इस बार का, कि गवर्नमेंट एजुकेशन पे इतना खर्च करेगी, टेक्नोलॉजी पे इतना खर्च करेगी, डैम्स वगैरह बनाने पे इतना खर्च करेगी। तो वो हमें एक अमाउंट, एस्टिमेशन अमाउंट दे देती है, है ना। तो जो CAG है ये गवर्नमेंट से कहता है कि तुम मुझे बिल प्रोवाइड कर दो, मतलब अगर तुमने दो रुपए भी खर्च किए हैं तो वो भी वो उस रिपोर्ट में लिखता है कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने इसको खर्च किया है, ठीक है। तो जब ये चीज वो करता है तो ये रिपोर्ट तैयार करता है CAG, तो यानी कि जो भी गवर्नमेंट खर्चा कर रही है, फिर चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट खर्चा कर रही है या सेंट्रल गवर्नमेंट खर्चा कर रही है, वो बस इन दोनों गवर्नमेंट से कहता है कि तुम हमें एक एक प्रॉपर बिल दे दो, हम रिपोर्ट बनाएंगे कि तुमने जो हमें बोला था, जो तुमने पैसा लिया था, तुमने उसी पैसे को इतना यूटिलाइज किया है, एंड एक एक रुपया उसमें शो होना चाहिए। और फिर वो प्रॉपर बैंक की ट्रांजैक्शंस देखते कि हमें बिल फेक तो नहीं दे दिया। तो ये सब जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं ये CAG की होती है कि ये प्रॉपरली देखता है कि गवर्नमेंट कहाँ पे क्या खर्चा कर रही है, ये गवर्नमेंट से सीधा बिल मांगता है। और अगर और बाद में ये लास्ट में अपनी रिपोर्ट के रिव्यू भी देता है कि मान लो गवर्नमेंट ने कहा कि एजुकेशन पे वो इतना खर्चा कर रही है, पैंतीस हजार एक बच्चे पे खर्चा कर रही है, ठीक है, तो अपने सजेशन में CAG ये रिपोर्ट के एंड में लिख सकता है कि गवर्नमेंट एक बच्चे पे अगर पैंतीस हजार खर्चा कर रही है एजुकेशन पे, तो वो उतना खर्चा ना करके बीस हजार भी खर्चा करती तो भी वो जो बच्चा था वो आगे बढ़ जाता प्रॉपर फैसिलिटीज के साथ। यहाँ पे गवर्नमेंट ने फालतू का पैसा खर्च किया है। तो जो CAG की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक रिपोर्ट बनाता है कि गवर्नमेंट ने कहाँ कहाँ पैसा खर्च किया है। साथ ही में ये अपने रिव्यू भी देता है, रिपोर्ट में सजेशन भी देता है कि अगर तुम ऐसा करते तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहता और तुम पैसा सेव कर पाते। और इसी पे और फिर यही रिपोर्ट वो प्रेसिडेंट को शो करता है। और फिर जब प्रेसिडेंट होते हैं वो यही रिपोर्ट पार्लियामेंट में लेके आते हैं और क्वेश्चनिंग करते हैं गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से कि तुमने ये पैसा ऐसे खर्च किया या फिर यहाँ पे ये पैसा तुम्हारा कहाँ गया जो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, ये पैसा इतना कम क्यों आ रहा है। और इसी बेसिस की रिपोर्ट पे CAG की बेस, जो CAG ने रिपोर्ट दी है उसी के बेस पे एक पब्लिक अकाउंट कमेटी फॉर्म होती है, ठीक है। और उस कमेटी के जो मेंबर्स होते हैं, टोटल मेंबर्स 22 होते हैं, ठीक है। टोटल मेंबर्स कितने होते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी में? 22 मेंबर्स होते हैं। और 22 मेंबर्स में से जो 15 मेंबर होंगे वो तो आपके लोकसभा के मेंबर्स होंगे और जो 7 मेंबर्स होंगे वो आपकी राज्यसभा के मेंबर्स होंगे। ओके, तो पब्लिक अकाउंट कमेटी में टोटल 22 मेंबर्स हैं। आउट ऑफ 15 है, सॉरी आउट ऑफ 22 15 है लोकसभा के एंड 7 है राज्यसभा के। CAG की रिपोर्ट के बेसिस पे पब्लिक अकाउंट कमेटी फॉर्म होती है। अब देखते हैं कि ये जो मेंबर्स हैं इसका जो हेड होता है पब्लिक अकाउंट कमेटी का वो होता है अपोजिशन पार्टी का लीडर। अब यहाँ पे एक बात आती है कि अपोजिशन पार्टी का लीडर क्यों बनाया जा रहा है। अब तुम ये देखो कि अगर ये जो पार्टीज हैं अभी, जैसे अभी बीजेपी चल रही है, ठीक है, तो बीजेपी के अगेंस्ट में कांग्रेस खड़ी है, खड़ी है ना, और केजरीवाल भी खड़ा है कहीं ना कहीं, तो यही लोग लीडर्स बनेंगे अपोजिशन के, क्योंकि ये बीजेपी के अपोजिशन पार्टी में है। और अपोजिशन पार्टी का हम लीडर इसलिए चूज करते हैं सो that जो अपोजिशन पार्टी होगी वो तो चाहती है कि वो दूसरी पार्टी को नीचा दिखाए और वो खुद की पार्टी को आगे बढ़ाए, राइट। तो इसलिए हम लीडर बनाते हैं अपोजिशन पार्टी को, ताकि कोई भी बायसनेस ना हो, कोई भी इनइक्वालिटी ना हो कि गवर्नमेंट ठीक नहीं कर रही और फिर भी जो अपोजिशन लीडर, मतलब जो लीडर है पब्लिक अकाउंट कमेटी का, वो उनकी साइड हो गया। क्योंकि अपोजिशन पार्टी का लीडर कभी भी अपनी पार्टी को नहीं छोड़ेगा और दूसरी पार्टी के साथ जाएगा ही नहीं। वो हमेशा दूसरी जो अभी पार्टी है इन एक्चुअल उसके अवगुण निकालेगा, यानी कि उसके वो गुण निकालेगा जो ठीक नहीं है, जो उसने काम सही नहीं किया वो हमेशा उसके इम्प्रॉपर वर्क बताएगा। तो इसलिए हम पब्लिक अकाउंट कमेटी का हेड अपोजिशन का लीडर बनाते हैं, ताकि सरकार जो भी गलती कर रही है तो वो उसको पूरा प्रॉपर हाईलाइट करे कि तूने ये गलती क्यों की है, तूने ये पैसा कहाँ खर्च किया है। आप एक बात देखोगे, जब बीजेपी बनी थी तो उस टाइम पे जो कांग्रेस पार्टी थी उन्होंने एक वादा किया हुआ था कि वो फोर जी नेटवर्क लेके आएंगे और उन्होंने फिर कहा था कि हम इतना खर्च करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो बीजेपी इसीलिए ही पार्टी में आ गई थी because वो उन्होंने ये CAG की रिपोर्ट देख के बोला था कि भाई तुम ये बताओ कांग्रेस कि तूने ये बोला था कि तू वाईफाई पे इतना खर्च करेगा, मतलब इंटरनेट पे इतना खर्च करेगा, हमें फोर जी नेट प्रोवाइड करेगा, पर हमें प्रोवाइड तो किया ही नहीं और तुम बोल रहे हो कि तुमने पैसा खर्च किया है, तो तुम्हारा वो पैसा गया कहाँ, तुमने कहाँ खर्च किया वो पैसा? तो वहां पे जो सरकार थी वो नहीं बोल पाई थी, तो इसलिए फिर वहां पे घपला वगैरह बोल दिया था। तो कहीं ना कहीं इसी वजह से जो बीजेपी पार्टी थी उस टाइम पे यहाँ पे आई थी, मतलब इसी वजह से वो कहीं ना कहीं अभी फिलहाल अब मतलब पार्टी में है, अभी फिलहाल हमें रूल कर रही है, गवर्नमेंट बनी है वो इसी वजह से, क्योंकि उस टाइम पे जो लीडर ऑफ अपोजिशन था वो बीजेपी था कांग्रेस के आगे। तो जो पब्लिक अकाउंट कमेटी का हेड होगा वो होगा आपका अपोजिशन का लीडर। और जो फर्स्ट COMPTROLLER AND AUDITOR GENERAL था इंडिया का वो थे वी नरहरि राव, ठीक है। और अब जो करंट CAG है, यानी कि इस वक्त जो करंट CAG है ये फोर्टीन्थ CAG बने हैं और ये है GIRISH CHANDRA MURMU और ये 8 अगस्त 2020 को बनाए गए थे और अभी तक यही करंटली हैं इंडिया के CAG. तो ये याद रखना, क्वेश्चन में आ जाता है कि AUDITOR GENERAL OF INDIA पहले कौन थे और करंट में कौन है, एंड ये चेंज होते रहते हैं। तो जब भी तुम्हारा एग्जाम होगा, ठीक है, जब भी डेट नियर होगी तो ये चीजें पढ़ के जाना कि अब करंटली कौन बन गया है। अभी फिलहाल GIRISH CHANDRA MURMU ही है 2021 में भी, तो ये चीज आप याद रखना। और GIRISH CHANDRA MURMU ऐसे दिखते हैं। ऑल राइट, सो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching it and like subscribe share करना मत भूलना। बाय।